Example 13 है, चैप्टर है Sequences and Series. क्वेश्चन है if A M and G M of two positive numbers between A and B are 10 and 8 respectively, find the numbers. यानी नंबर्स कौन से, ए मालूम करना है और बी मालूम करना है। A M and G M two positive numbers है। ए एम किसके 10 के इक्वल है, ए एम कैसे निकालते हैं हम, अपने को मालूम क्या है, A plus B divided by two किसके इक्वल है ये, 10 के, ठीक है। And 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 G M, G M कैसे निकालते हैं हमारे को मालूम है, क्या होता, अंडर रूट ए बी होता, ये किसके इक्वल है, 8 के, राइट ना, ठीक है। क्वेश्चन देखो आप, if A M and G M of two positive numbers A and B, okay ठीक है, आर 10 एंड 8, ठीक है, A M A plus B by two ten होता, 10 के बराबर दिए, G M under root A B होता 8 के बराबर दिए, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे, इसको अगर थोड़ी देर के लिए इक्वेशन 1 बोले हम और इसको थोड़ी देर के लिए इक्वेशन 2 बोले हम, ठीक है। इक्वेशन 1 को देखो, A plus B L H S में डिवाइड है, आर एच एस में मल्टीप्लाई होता तो सीधा सीधा 20 हो गया, इसको इक्वेशन 3 बोलो आप, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे G M under root A B 8 है, स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे हम, क्या करेंगे, स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड, तो ये स्क्वायर रूट कैंसिल होके ए बी होता और ये कितना बढ़ता, 64 बढ़ता, ये इक्वेशन 4 है समझो आप, ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पे इक्वेशन 3 है, ए प्लस बी 20 है और A B equal to 64 है, कौन सा भी वेरिएबल कैंसिल नहीं होता। अब कैसे करेंगे, इक्वेशन 3 जो है मेरे पास A plus B equal to 20, इसको थोड़ा रीअरेंज करा मैं, A equal to 20 minus B ऐसे लिख सकता हूँ मैं, राइट। फिर अगेन ए की वैल्यू मैं यहाँ पे पुट कर सकता हूँ 20 माइनस बी, ये भी ऐसे भी करे तो आंसर आता, बट मैं आइडेंटिटी यूज़ करूँगा मैं, अपने को मालूम है A minus B whole square क्या होता बोलो, ए प्लस बी का whole square minus four A B होता, अरे राइट ना, वो कैसे होता है इधर देखो आप, A minus B whole square L H S, L H S, ठीक है, एल एच एस, इसको ओपन अप करो, इसको ओपन अप करो, क्या होता है, A square plus B square minus two A B होता, ठीक है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ मालूम, plus two A B minus two A B ले रहा हूँ मैं, plus two A B minus two A B again get cancel, ठीक है। फिर रिजल्ट वो चाहता है A square plus B square minus two A B आता है, जो A minus B whole square है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे पेयर बना रहा हूँ, इसका, इसका और इसका पेयर बना रहा हूँ, क्या होता है देखो ये A square plus B square plus two A B, remaining in बचा और इन बचा, दोनों ऐड होते, साइन माइनस का माइनस फोर ए बी, ठीक है। अब यहाँ पे फार्मूला बैठा है देखो, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, रिमेनिंग इधर क्या बैठा, फोर ए बी बैठा, किसके, A minus B whole square, ये आइडेंटिटी आ गई है। A minus B whole square को क्या लिखा मैं, A plus B whole square minus four A B, ठीक है, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे वैल्यू रख देंगे हम, ए प्लस बी की वैल्यू 20 है और ए बी की वैल्यू कितनी है, 64, ठीक है। तो मैं वैल्यू रख दे रहा हूँ अब मैं, एल एच एस तो यहाँ पे आइडेंटिटी में एज इट इज रहेगा, ए माइनस बी का स्क्वायर, ठीक है। ए प्लस बी वैल्यू कितनी है, 20, 20 का square minus minus four A B, A B की वैल्यू कितनी है, 64, 64।
L H S as it is A minus B का होल स्क्वायर, ठीक है। ट्वेंटी का स्क्वायर कितना होता, फोर हंड्रेड माइनस इसको फोर से अंदर मल्टीप्लाई करो टू फिफ्टी सिक्स होता। अरे ठीक है, ठीक है। अब अगेन देखो L H S A minus B whole square as it is, four hundred में माइनस टू फिफ्टी सिक्स करो तो ये वन डबल फोर बैठता, ठीक है, ठीक है। तो अगेन ए माइनस बी क्या होता, प्लस और माइनस कितना बैठता, ट्वेल्व बैठता, अरे ठीक है ना, प्लस और माइनस ट्वेल्व आ गया। इसको थोड़ी देर के लिए मान के चलो इक्वेशन फाइव है समझो, ठीक है। इक्वेशन थ्री देखो ए प्लस बी ट्वेंटी है, इक्वेशन फाइव क्या है, ए माइनस बी प्लस और माइनस ट्वेल्व आ गए। तो मैं इक्वेशन थ्री एंड फोर फाइव को लेकर जो है सॉल्व करूंगा। तो यहाँ पे लिखूँ मैं solving, solving equation three and equation five, ठीक है, ठीक है। इक्वेशन थ्री क्या है, equation three A plus B equal twenty, ठीक है, ठीक है। इक्वेशन फाइव क्या है, A minus B equal twelve, ये पॉजिटिव का एक बार लेके चल रहा हूँ मैं, एक बार प्लस ट्वेल्व लेना, एक बार माइनस ट्वेल्व लेना। अब यहाँ पे देखो सॉल्व करो, ये कैंसिल हुआ, two A equal to twenty plus twelve कितना हुआ है, थर्टी टू। इधर से कैंसिल आउट करो, ए कितना बैठा बोलो, सिक्सटीन बैठा, ए कितना बैठा, ए सिक्सटीन बैठा, ठीक है, ए सिक्सटीन बैठा। अब ए की वैल्यू अगर मैं रख दिया मैं किसके अंदर, put A value in equation three, तो सीधा सीधा बी मिलता मेरे को। पुट ए अगर ए वैल्यू यानी put A value in equation three, ठीक है, तो क्या होता है देखो ए कितना है sixteen plus B equal to twenty, तो बी कितना आया बोलो, ये माइनस जाके फोर आया, right right right. When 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 जब ए मेरा जो है, अ, सिक्सटीन है तब बी क्या आ रहा बोलो, फोर आ रहा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब माइनस का लेके करना पड़ता है, प्लस का लिया ना, अब माइनस का, माइनस का मैं यहीं यहाँ पे ले रहा हूँ, मैं माइनस का यहाँ पे लेके करूँगा मैं, ठीक है। सॉल्विंग थ्री एंड फोर कर रहे देखो हम क्या कर रहे हैं, थ्री एंड, अ, फाइव लेके कर रहे हैं हम सॉल्विंग। थ्री क्या है मेरा, ये है A plus B equal twenty, ठीक है। अ, फाइव ये है मेरी A equation five A minus B equal to minus twelve, minus twelve negative के साथ लेके नेगेटिव वाला कर रहा हूँ मैं, पॉजिटिव का यहाँ पे करे थे मैं यहाँ पे बताया था आपको मैं, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे, इसको इससे get cancel, A plus A two A होता, ट्वेंटी में ट्वेल्व गया तो कितना बैठा ये एट बैठा, इससे इसको कैंसिल, ए कितना है फोर, ए की वैल्यू फोर आ गई, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब पुट करेंगे हम, put A value in equation, equation कौन सी थ्री में, इक्वेशन थ्री में कर रहा हूँ मैं, तो क्या होता है देखो ये ए कितना है four plus B equal to twenty, तो यहाँ से बी कितना है बोलो ट्वेंटी माइनस फोर कितना होता है सिक्सटीन, सिक्सटीन, सिक्सटीन। तो फाइनली मैं यहाँ पे बताऊंगा when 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 जब ए मेरा फोर है तो बी कितना आ रहा बोलो सिक्सटीन आ रहा, अरे राइट ना, ठीक है। बहुत सिंपल वैसे हम करें हम, ए प्लस बी ट्वेंटी आया, ए बी सिक्सटी फोर आया, वेरिएबल कैंसिल नहीं हो रहे थे, ये आइडेंटिटी लगे हैं हम, A minus B whole square, A, A plus B whole square minus four A B, A plus B की वैल्यू ट्वेंटी रखी हम, स्क्वायर था माइनस फोर, ए बी की वैल्यू सिक्सटी फोर थे। सॉल्व करें, ए माइनस बी प्लस और माइनस ट्वेल्व आया, इसको इक्वेशन फाइव बोला मैं, अगेन फाइव बोल के ऑन सॉल्विंग थ्री एंड फोर क्या थ्री एंड फोर को, थ्री एंड फाइव को सॉल्व करें हम, वेरिएबल कैंसिल हुआ, ए इतना बैठा, ए इतना बैठा तो बी इतना आया। फिर अगर हम नेगेटिव का लेके, नेगेटिव का लेके करें हम, थ्री एंड फाइव को सॉल्व करें हम, नेगेटिव का लेके करें हम, नेगेटिव का ए इतना आया तो बी इतना आया। बहुत सिंपल वे से डिस्कस किया। फाइनल लास्ट में लिखा मैं the numbers A and B are four comma sixteen या सिक्सटीन कामा फोर। यहाँ पे देखो ए सिक्सटीन है तो बी फोर है, राइट, ठीक है। या यहाँ पे देखो ए अगर फोर है तो बी सिक्सटीन है। फाइनली इस बात को हम ऐसे लिखा, वीडियो को पॉज करिए, इसे नोट करो।